दोस्तों जियो का आपने ये वाला फ़ोन देखा होगा, काफ़ी पुराना मॉडल है, तकरीबन दो तीन साल से लोग यूज कर रहे हैं और जियो ने अपने आप को अपग्रेड कर दिया है। और अब जो फ़ोन आया है जियो का, जियो नेक्स्ट के नाम से आप देख सकते हैं, ये वाला फ़ोन है और ये इसका बॉक्स है। हमने इसकी क्विक अनबॉक्सिंग की है और आज हम बताने वाले हैं इसके डिटेल में रिव्यू। सबसे पहले बताते हैं जियो के मोटो ये फ़ोन क्यों आया मार्केट में। दोस्तों अकॉर्डिंग टू जियो, जो भी लोग कीपैड के फ़ोन यूज़ करते हैं उनको स्मार्टफोन में शिफ्ट करना है, अगेन से लोगों को स्मार्ट बनाना है। चलिए आगे बढ़ते हुए बात करते हैं क्या वाकई में ये फ़ोन लोगों को स्मार्ट बनाएगा। सबसे पहले बात करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं बिल्ड क्वालिटी की। जी हाँ, आप देख सकते हैं ये इसका बैक है और हम इसका बैक पैनल खोलने जा रहे हैं। जी हाँ, ऐसा लग रहा है कि काफ़ी पुराना मॉडल है और मैं यही कोई चार पाँच साल पुराना फ़ोन खोल के अनबॉक्स कर रहा हूँ। ये आप देख सकते हैं ये जो इसका बैक पैनल है वो काफ़ी मजबूत तो नहीं कहेंगे, प्लास्टिक है। और ये आप देख सकते हैं बैटरी आप ऐसे रिमूव कर सकते हैं इसको और कुछ इस तरह से आप सिम कार्ड वगैरह इसमें लगाते हैं। और अपर पार्ट है, यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ फ्रंट की तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है बेजल्स जो काफ़ी बड़ी है। तो ओवरऑल जो इसकी बिल्ड क्वालिटी वो मुझे काफ़ी अच्छी नहीं लगी। दोस्तों बात करते हैं इसकी परफॉर्मेंस की। इसके अंदर जो Processor है वो Qualcomm Snapdragon Q M two one five का Processor, ये कोई दो तीन साल पुराना Processor है, आई थिंक दो हज़ार उन्नीस के अंदर ये Processor आया था। और बता दूं दोस्तों, मैंने इसमें थोड़ी गेमिंग करने की कोशिश की, फ्री फायर है वो आप इसमें प्ले कर सकते हैं। बात करें बी जी एम आई की, तो आप बी जी एम आई के लिए बिल्कुल भूल जाइए, आप बहुत ज़्यादा लो सेटिंग पर इसमें आप बी जी एम आई खेल सकते हैं, that is not going to fun. अगर हम बात करें रैम और स्टोरेज की, टू जी बी रैम और थर्टी टू जी बी आपको स्टोरेज मिल जाता है इसमें। और साथ ही साथ आपको देखने को मिलता है तीन हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी, ये आप देख सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें बैटरी बैकअप की, छः से आठ घंटे आप General यूज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप इसको इंटरनेट के साथ यूज करेंगे, जैसे कि मैंने इसमें यूट्यूब प्ले किया तो जो मेरे को इसकी बैटरी बैकअप लगी वो चार से छः घंटे। और इसके अंदर जो रैम है वो L P D D R three है और जो स्टोरेज है वो E M M C four point five है। अब बात कर लेते हैं Display की। इसमें आपको मिल जाता है five point four five H D plus का Display. दोस्तों बताना चाहूँगा ठीक ठाक है, आप देख सकते हैं आउटडोर की विजिबिलिटी जो कि काफ़ी अच्छी नहीं है। मैंने इसका ब्राइटनेस फुल किया हुआ है, जो इसकी विजिबिलिटी मुझे प्रॉपर नहीं आ रही है। और यहाँ पे देख सकते हैं जो इसका Display है वो काफ़ी स्लो है। बट दोस्तों जियो ने इसमें Gorilla Glass थ्री का प्रोटेक्शन दिया है। जनरली एंट्री लेवल के फ़ोन्स में ये देखने को नहीं मिलता, ये अच्छी चीज़ है। दोस्तों बात कर लेते हैं सॉफ्टवेयर की। इसमें आपको मिल जाता है Pragati OS का सॉफ्टवेयर जो जियो ने अपने हिसाब से कस्टमाइज़ किया है, powered by Android. Android version eleven आपको देखने को मिल जाते हैं। आ, दोस्तों आप देख सकते हैं इसमें एक यूनिक फीचर है और मैं इस पेज में हूँ और सपोज मुझे पढ़ना नहीं आता इसमें क्या लिखा हुआ है। और जनरली जो कीपैड फ़ोन यूज करते हैं कई बार ऐसा होता है कि वो स्मार्टफोन पे शिफ्ट इसलिए नहीं होते क्योंकि उन्हें समझ नहीं आता लैंग्वेज। तो आप ये देख सकते हैं, आ, मैं, मैं इसको अलाउड वॉइस के थ्रू सुन सकता हूँ और किसी भी लैंग्वेज में बहुत सारे लैंग्वेज ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं यहाँ पर।
Bipin Rawat. Published by Wikipedia. General Bipin Rawat was an Indian military officer who was a four-star general of the Indian Army, Chief of Defence Staff of the Indian Armed Forces.
बिपिन रावत विकिपीडिया द्वारा प्रकाशित। जनरल बिपिन रावत एक भारतीय सैन्य अधिकारी थे जो।
और इसमें आपको देखने को मिल जाता है वॉइस असिस्टेंट भी। अब बात कर लेते हैं सुपीरियर फीचर कैमरा के बारे में। 8 megapixel front camera and 13 megapixel back camera. आप देख सकते हैं ये कुछ फ्रंट कैमरा के पिक हैं, ये बैक कैमरा के पिक्स हैं, ये नाइट मोड के पिक्स हैं। दोस्तों कैमरे में आपको मिल जाता है स्नैपचैट के कुछ फिल्टर्स देखने को, और आप देख सकते हैं ये पोर्ट्रेट मोड है जो कि प्रॉपर तरीके से काम नहीं कर रहे हैं। दोस्तों जब हम इसके फ़ोटोज़ ले रहे थे, जब हमने ऑब्जेक्ट को फोकस करने की कोशिश की तो मुझे फोकसिंग में भी काफ़ी प्रॉब्लम देखने को मिला। दोस्तों अगर ओवरऑल आप मेरे से पूछें कि इस फ़ोन को परचेज करना चाहिए या नहीं, सबसे पहली बात दोस्तों बिल्ड क्वालिटी समझ नहीं आया। और अगर बात करें बैटरी की, तीन हज़ार पाँच सौ एम एच का बैटरी, ये भी मुझे कुछ खास बैकअप नहीं लगा इसका, चार से छः घंटे का बैकअप है इंटरनेट के साथ। और अगेन दोस्तों बताना चाहूँगा लैगिंग इशू काफ़ी ज़्यादा है। दोस्तों आप इसमें लाइट वेट ऐप यूज कर सकते हैं, कोई भी हैवी ऐप्स यूज नहीं कर सकते। और अगेन दोस्तों छः हज़ार चार सौ निन्यानवे प्राइस को लेकर भी मुझे लगता है कि आई से कि हाँ ठीक ठाक है। आ, मेरे हिसाब से फ़ोन दोस्तों छः हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का आपको नहीं लेना चाहिए, आप किसी और ऑप्शन में जा सकते हैं। साथ ही साथ आप इसमें पहले स्लॉट में जियो सिम ही यूज कर सकते हैं, ये एक नेगेटिव पॉइंट है। आज के लिए इतना ही, आपको मिलता है अपनी अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे हैप्पी स्टे हेल्दी।